हेलो एवरिवान वेल्कम बेक टू माई चैनल आज हम आएं हैं चंडिगड की करजैंसम चो यहां पर जैसे मैंने पहले आपको दिफ्रिंट डाइब्स की फिशिस दिखाई थी आज मैं आपको अलग करा के फूल दिखाऊ यहां से इस शो की एंट्री होती है यह देखिए उपल फूलों से लिखा हुआ है वेल्कम टू करजैंसम शो ट्वंटी ट्वंटी ट्री अब हम अंदर आ गए हैं एंट्रस पर दोनों तरफ फूलों को डिस्पले किया हुआ हैं अलग लग वराइटी के फूल हैं और उनके साथ में उनका नाम भी दिया हुआ है यह देखिए यह सबसे पहले हमें यह रैड फूली मिलें बहुत ब्यूटिफुल लग रहे हैं यह तो फूल कितना जादा बिड़ा है और यूटिफुल है यह देखिए यह फूलो का बहुत बड़ा डिस्पले किया गया है इसमें हर कलर के फूलो को सजाया गया है जो की देखने में बहुत ब्यूटिफुल लग रहे हैं आप यहां पर यह देख रहे होएंगे कि यहां पर यह बहुत सारे फूल हैं उनके नाम भी लिखे हुए हैं जैसे कि स्पाइडर, स्पून, पोरियन डवर, पोरियन सिंगल और यहां पर बहुत सारे फूल हैं और यह आगे उन्होंने स्टैच्छी पर बनाय हुए यहां पर एक मंकी है। और मेरेको तो मन कर रहा है इसको कान पखर दूँ कि ये तो खली बुख पड़ी दे अरोगो फ़ोलस को ये देखिए चारो तरफ फूली फूल है यह देखिए बेस्ट फ्लावर ओफ दशोर वाह बहुत ब्यूटिफुल लग रहा है वाइट कलर का फ्लावर और यह है नूप कल्टिवर ओफ शोर यह नाम दिया हुआ है जिनका है प्रिंसेस ओफ दशोर अच्छा देखते हैं कैसे हैं वाव बहुत ही ब्यूटिफुल लग रहा है और यह क्वीन ओटा शोर वाह रेलिफ्ट लग रही है बहुत बेटी हों इस गार्डन के बीचों बीच, मुजिकल पाउंटन लगाया हुआ है ये देखिये बीच में रेन्वो भी बन रहा है यहाँ पर इको फ्रेंड्ली कुट्स कॉर्लर भी बनाया हुआ है यहाँ देखिये बच्चे फुरा इंजॉय कर रहे है यह अब साप सीड़ी आगी है सोना भी कह रही है मैंने इंजॉय करना है कर दो कि दो कारवा करथा और यह तेंजुय कर देखिये पूलों से ही लिखा हुआ रख्णा संभाल चंदिगड्ड्ड यहां पर हर कोई डिपार्टमेंट अपनी फूलों की डिस्प्ले करता है और उन में से जिसका भी बेस्ट होता है उनको प्राइस बिलता है जैसे फर्स प्राइस, सेकिंड प्राइस और थर्ड प्राइस यह देखिए यह थर्ड प्राइस है और यह उनका नीचे नाम लिखा हुआ है जिनका प्राइस आया यह देखिए डिरेक्टर पीजाई इन्होंने तो बहुत सारे फूलों का डिस्प्ले किया हुआ है और इन्होंने तो 15 प्राइस जीते हैं यह शोव चंडिगड के टैरिस गार्डन सेक्टर 33 में लगाया जाता है और कहते हैं कि इस करजंतुन शोव में 272 प्राकार की फूलों की वराइटी हैं यह देखिए यह बहुत बड़ी बोट बनाई हुए है और यह पूरों फूलों से सजाई हुए है और बहुत बेडिफुल लग रही है और इस कॉर्णर में जिनके प्राइज आई हुए है उनको यहां डिस्प्ले किया हुए है कॉर्णर में प्राइटी बोटनागी है कॉर्णर में देखिए खत्तो हैं झालाओен तुटल। कर दो दो अाम नहीं जो अभर है तो समय जे अगे विस सब्सक्राइबा, ब हाई अर भर कि अभर है मिला में जास्टाओादार दो आ अभर है तो कि अभर है? प्रुष प्रुष रार यह देखिए यहां सेलफी कॉर्णर में बनाया हुआ है ताकि आप अपने साथ यहां की याद्धे में लेके जा सकें यह पीछे आपको आवाज आ रही होगी यहां कल्चर प्रोग्राम दिया है चलिए जाके देखते हैं ट्राफिक पुलिस वालों ने एक सौंख बनाया है उसके द्वारा मैसेज दिया हो कि हम सब हेलमट पहने सबस्ण आपके अपको आपके समय बाद करें दूस भिल्ष कि डिया होगाजर आपके अब लिए गुट्रेय के देने तिराए जुत्ण भार थाबाद करें भूब लूब लिए कि अब हम आगे हैं फूट कॉर्नर यहां पर जैसे राजस्थानी फूड पीजा कॉर्नर इड्री डोसा हर तरह की खाने की वराइटी मिलेगी इस गार्डन में शहीदी स्माक भी बनाया हुआ है इस शो में नाइट भी बहुत अच्छा लग रहा था हमने सचा आपको भी क्यों न दिखाया जाए एंटरस पर ही इनोंने कितनी प्यारी लाइटिंग की हुई है इस इस बनाया है यह देखिए इस फार टॉपिक था जीरो वेस्ट इवन्ट इस शो में प्लास्टिक कहीं भी यूज नहीं किया गया था इवन की डेकॉरेशन में भी नहीं सारी डेकॉरेशन फूलों से की गई थी और फूट कॉर्णर में भी पेपर वैक का यूज किया गया था वाह यह देखिए पेड़ों पर भी लाइट का कितना अचा इफ्रेक्ट आ रहा है मैंने आपको यह दिन में ही दिखाया था मुजिकल फौंटन अब यह रात को देखें लाइटिंग में कितना अच्छा लग रहा है आपको फूरा नाइट में दिखा देते हैं इस समय भी लोग इस शो को देखने आ रहे हैं और इंजॉय कर रहे हैं रात को यह फूल कितने फुट फूल लग रहे हैं कितने आपको यहा हैं कितने लोगब में और देखें कितने खुट रहे हैं झाल झाल यह देखिए राज को भी सारे डास का अनम ले रहे हैं यह देखिए कार्टून का कटर्फ लगाया हुआ है ताकि हमें याद रहे कि कौन सा गार्बेच किस कलर के डस्पी में डालना है आज का मैं ब्लॉग एंड करती हूँ आशक करती हूँ कि आपको मेरा ब्लॉग अच्छा लगा होगा अच्छा लगा हो तो लाइक करने शेर करने और सब्सक्राइब करना thank you, bye bye झाल